तो ट्रेंड अभी फिर से आ गए हैं और एक पुजा पंडाल दिखाने के लिए तो यह रहां में गेट बड़ा सा है यह देखिए बहुत ही सुन्दर बनाया है और अभी तो इधर यहां तक गाड़ा अभी भी आने दे रहा है और कुछ दिन बाद गाड़ी भी नहीं घुसा पाएंगे इधर से पूरा बंद हो जाता है इस पैदल के लिए तो यह गेट बहुत अच्छा बनाया है देखिए कितना लंबा गेट पास्तों कि अधर में यह रहा है आउल है क्या और देखिए लाइटिंग कितना सुंदर रुकिये ना उदर चल जाते हैं थोड़ा सा अभी खाली खाली भी है अभी से यहां पे तो देखने आ रहा है इधर में खड़ा कर देंगे ठीक है काड़ी को इधर में खड़ा कर दीजिए ना और यहां पेड़ सब कितना सुंदर अब हास्बेन क्या बोल रहे है इस बार मम्मी का हाथ पकड़ के मत घुमना नहीं तो मम्मी तुमको भुला देगी वद्व कि हम वीडियो बनाने में इतना बीजी हो जाएंगे कि अपना बच्चा को भी नहीं सभाल पाएंगे और यह देखी कितना सुंदर लाइट और अभी चल रहे हैं हमको अंदर अभी यहां पिना बहुत ज्यादा भी होता है अभी और यह वाला घर को भी सजा दिया है बहुत ही अच्छा बहुत ही सुंदर लग रहा है गेट बंद कर दिया है इधर बंद हो इधर से जूख के पार होना हो पड़ेगा इधर वैसे गेट बना दिया है आजा आजा इधर से आना बदमास इधर से पार हो जाओ आजा थोटे आजा हाथ पकड़ो हाथ पकड़ो और उधर में अंदर नहीं जा सकते क्योंकि वहां बंद कर दिया है काम चल रहा है हासी हो गया यह रहा यहां का यह है चंडिदा मारकुनी यह है मारकुनी पुझा पंडाल चंडिदास का बगल में है और ऐसे बनाया है यहां भी बेंबू से बना रहा है यह देखिए यह सब जो डिजाइन किया है ना वो सब बेंबू से काट काट के बनाया है और एक जगह वहां भी बेंबू से ही बनाया है और अंदर में अंदर में कुछ इस तरह का है और इधर साइड साइड भी यहां पर बंद है इधर घुस नहीं सकते क्योंकि बंद कर दिया है यह बहुत बड़ा बना रहा है हां महक रहा है उसका महक आ रहा है चलो वापस चलो चलो हो गया अब यहीं पापा नहीं आ है उधर से नहीं यहीं पर से जाएंगे अच्छोटी देखिए दोड़ के जा रही है अच्छोटी आज अई लगाएगी लगाएगी इस देखिए इधर दोड़ रही है इस भी बहुत अच्छा बना रहा है हस्बेन आये नहीं क्योंकि उधर जुक के पार होना था इसलिए आये नहीं वहीं पर खड़े हैं यह अच्छा लगा हो तो लाइक सेर और सब्सक्राइब कर दीजिएगा तब तक लिए बाइबाए मिलते हैं नेक्स्ट व्लोग में और ज्यादा से ज्यादा सेर कीजिए